हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाने जा रहे हैं again half K G pineapple flavour cake, जो पूरी तरह से eggless है। और दोस्तों, हमेशा की तरह मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स का जिक्र डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कर दिया है और इसकी प्राइस मैंने कितनी ली है ये सारी बातें आपके साथ शेयर करूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस पाइनएप्पल केक को। यहाँ सबसे पहले मैंने कढ़ाई में बेक कर लिया है। 220 ग्राम मैंने लिया था इसमें premix और इसमें मैंने पाइनएप्पल अरोमा का यूज़ करते हुए पाइनएप्पल फ्लेवर का स्पॉन्ज कर लिया है रेडी। और इसकी batter तैयार करने के लिए दोस्तों मैंने दूध का ही इस्तेमाल किया है। और ठंडा कर लेने के बाद इसका पेपर रिमूव कर रही हूँ और आपको शो कर रही हूँ कि देखिए कितनी सॉफ्ट हमारे घर पर रेडी की हुई स्पॉन्ज लगती है और गजब की एरोमेटिक ये तैयार हुई है। और इसे मैं थ्री लेयर में कट लगा करके आपको शो करूंगी कि बाहर से जितनी शाइनी एंड सॉफ्ट दिख रही है, अंदर से उतनी ही जालीदार है। It means कि जब हम कढ़ाई में अपने केक को बेक करते हैं तो थोड़ा सा टाइम तो लगता है दोस्तों, पर इतना परफेक्शन के साथ वो बेक होता है कि कहीं से कोई उसमें कमी निकाल ही नहीं सकता है। और यहाँ पर मैंने प्लेन वाटर से सोक करके अपने पाइनएप्पल वाले क्रीम को इसमें अप्लाई कर लिया है और ऊपर से माला कंपनी की मैं pineapple crush का यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं क्रीम की लेयर को मैंने एकदम पतला रखा है। वो इसलिए क्योंकि जो हमारे क्लाइंट होते हैं उन्हें होममेड स्पॉन्ज इतनी पसंद आती है, इतनी पसंद आती है कि वो हमेशा लेस क्रीम वाली केक का ऑर्डर करते हैं। और आज जो ये केक बनने जा रहा है ये छोटे से बच्चे के लिए बनने जा रहा है, ये बर्थडे केक है। तो इसमें मैं आपको शो करने वाली हूँ कि मैंने क्या-क्या इस्तेमाल किया है इसकी डेकोरेशन के लिए और इसकी प्राइस सारे डेकोरेशन के बाद कितनी होनी चाहिए, ये सारी बातें आपके साथ साझा करूंगी। और दोस्तों जब भी हम हाफ के जी का ऑर्डर लेते हैं तो हमें सिक्स इंच के केक टिन में इसे बेक करना होता है और यहाँ पर एट इंच का हमने केक बेस का यूज़ किया है। और इसके अलावे इसकी जो मेज़रमेंट है, जो भी चीज़ें अपने केक को रेडी करने के लिए लेते हैं, स्पॉन्ज से लेके whipping cream तक का मेज़रमेंट का हमें खास ख्याल रखना होता है। और यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगी कि हमने 220 ग्राम इसमें क्रीम लिया था और 220 ग्राम ही मैंने इसमें premix का भी यूज़ किया था। तो लगभग 300 ग्राम मेरा स्पॉन्ज रेडी हुआ था और क्रीम का थोड़ा सा मेरा यहाँ पे जो यूज़ है वो कम किया था मैंने, क्योंकि हमारी स्पॉन्ज अगर 300 ग्राम है और हाफ के जी का हमने ऑर्डर लिया है तो कहीं ऐसा ना हो कि हम एक के जी का केक तैयार कर लें। तो दोस्तों यहाँ पे जब हम हाफ के जी वाला केक बनाने जाएंगे तो 300 अगर हमारा स्पॉन्ज रेडी हुआ है तो हमारी कोशिश रहनी चाहिए कि 200 मैक्सिमम हमारा क्रीम इसमें जाना चाहिए, क्योंकि इसके अलावा हम इसमें soaking के लिए वाटर का भी यूज़ करेंगे।
फिर दो से तीन चम्मच इसमें क्रश भी जाएगा, कुछ sprinkle जाएगा और यहाँ पर मैंने कुछ फॉन्डेंट का भी यूज़ किया है। तो फॉन्डेंट से मैंने बेबी का ड्रेस तैयार कर लिया है और जिसे मैं डिप करके आपको शो करने वाली हूँ और कुछ एडिबल कलरफुल sprinkle था मेरे पास तो इस तरह से मैंने इसे छिड़क लिया है। क्योंकि बच्चों का बर्थडे केक जब भी हम तैयार करते हैं तो थोड़ा सा अट्रैक्टिव होना चाहिए। हाँ, कलर का भी इसमें यूज़ नहीं करना है, इसलिए मैंने किसी भी कलर का इसमें यूज़ नहीं किया है दोस्तों। और एकदम से प्लेन क्रीम के साथ मैंने अपने pineapple cake को रेडी किया है और यहाँ मैंने एक बर्थडे टैग भी लगा दिया है। और इस तरह से देखिए ये बेबी का ड्रेस मैंने फॉन्डेंट से रेडी किया है। इसकी मोल्ड आती है दोस्तों जो आसानी से आपको ऑनलाइन अवेलेबल हो जाएगी। और यहाँ पर मैंने नाम लिखने के लिए जो whipping cream ली है उसमें थोड़ा सा मैंने सिर्फ वन ड्रॉप डाला था मैजिक कंपनी की green edible gel colour, food gel colour. तो इससे मुझे कहा गया था कि बाबू लिखना है। तो जब भी हम नाम लिखते हैं दोस्तों तो वो कॉन्ट्रास्ट में हो तभी वो शो करता है, तभी वो दिखता है। तो इस तरह से आज की ये मेरी केक हो गई है रेडी और मैं इसे अब
वेट करके भी दिखा रही हूँ। तो यहाँ विदाउट फॉन्डेंट इसका वेट देखिए 597 ग्राम है। It means कि जब हम इसमें टॉपर लगाएंगे तो ये 600 ग्राम से ज़्यादा ही होगी। तो कैसी लगी दोस्तों आज की रेसिपी, कैसा लगा मेरा केक का वीडियो? और इसकी प्राइस मैंने ली है थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ ओनली। तो आप अगर मेरी जगह इस केक को रेडी करते तो कितनी प्राइस रखते और इसकी डेकोरेशन कैसे करते, प्लीज़ मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें। मिलती हूँ।